आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इसका मतलब दो चरवाले रासी के बीच वर्गी कृत कागज पर संबंद दिखाना ग्राफ कहलाता है ग्राफ कहते हैं यानि कि दो चरवाले रासी के बीच वर्गी कृत कागज पर संबंद दिखाना ग्राफ कहते हैं जो हमारे पास दूसरा विकल्प है चाट यानि मानचित्र उसे कहते जैसे परवत नदी उसके वाद अस्थान देश आधी को कागज पर लगूरूप देकर यानि छोटा रूप देकर लगूरूप देकर समझाना चाट यानि मानचित्र कहलाता है और जो तीसरा विकल्प है वो है मॉडल या नमूना किसी वस्तु का किसी वस्तु का प्रकृति या गून के जाच के लिए लिया गया उसमें से थोरा सा हिसा जाँच के लिए लिया गया थोरा सा भाग वस्तू के थोरा सा भाग थोरा सा भाग या हिस्सा इसे हम नमूना कहते हैं किसी वस्तू का प्रकृति या गुन की जाँच के लिया गया वस्तू के थोरा सा भाग या हिस्सा को हम मौडल या नमूना कहते हैं और जो हमारे पास चौ रेखा और रंग के माध्यम से कागज पर रेखा और रंग के माध्यम से मानव का चिंतन एवं भावनाओं को अभी विक्त करता है। उसे हम दो चरवाले राशी के विच वरगी करित कागज पर समझ दिखाना गराफ कहते हैं। चाठ या मनचितर परवत नदी या स्थान देश आदी कागज पर लगुरूप देकर समझाना मनचितर कहलाता है। मोडल नमूना किसी वस्तु का प्राकृति या गुन के जांच के लिए लिया गया वस्तु के थोरा सा भाग या हिसा को हम मोडल या नमूना कहते हैं द्रोइंग या चित्रकरी कागज पर रेखा और रंग के माध्यम से मानव का चिंतन एवं भावनाव का विविप्त करना जित्रकरी का हलाता है यहनी जो हमारे पास तीसरा विकल्प हो, उसको छोड के अन विकल्प में जो सबद है, वो कागज पे, कहिन कई कागज पे की जाने वाले समंध दिखाने वाले सबद है और जो तीसरा मोडल है यह तीनों से अलाग और भी नैसे लिए जो हमारा उत्तर होगा वोगा मोडल या नमून विकल्प तीसरा हमारा उत्तर होगा